हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप लोग? मेरा नबील एक और सॉफ्टवेयर अपडेट एप्पल की तरफ से पुश किया गया है। यह है iOS 15.3 developer beta 1, public beta 1 भी आपको देखने मिलेगा बहुत ही जल्दी। इस वीडियो को बनाने के टाइम पे रिलीज नहीं हुआ था, लेकिन हो सकता है बाद में जो है एप्पल ने उसको रिलीज कर दिया हो। अपडेट का साइज है 5.31 जीबी का। क्यों इतना बड़ा अपडेट है, क्यों है ऐसा, आप इसका आंसर जानते हैं। इसका आंसर ये है कि iOS 15.2 का जो बेटा वर्जन थे उसके बाद जो है फाइनल वर्जन रिलीज हुआ, उसके बाद जब आप करेंगे 15.3 पे तो यहाँ पे आपको फुल सॉफ्टवेयर जो है वो रीइंस्टॉल करना पड़ता है। कंप्लीट वर्जन यहाँ पे रीइंस्टॉल होता है, इसलिए 5.31 जीबी का अपडेट है। अपडेट से पहले का बिल्ड नंबर जो कि स्टेबल वर्जन था iOS 15.2 का, वो था 19C57। इसके ऊपर रिलीज कैंडिडेट था, वही स्टेबल वर्जन होता है आपके सभी आईफोन्स के लिए। और यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस था मेरे iPhone 13 प्रो पे 489.65 जीबी और यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर था 1.32.09। अपडेट के बाद यहाँ पे आपको नया बिल्ड नंबर देखने मिल रहा है 15.3 वाला, जिसके एंड में जी है, यानी कि ये बेटा वर्जन के काफी एंड में है। अभी जो है धीरे धीरे ये ऊपर की तरफ चला जाएगा, बाद में ये हो जाएगा, बाद में जो है एंड का लेटर गायब हो जाएगा और आपको स्टेबल वर्जन देखने मिलेगा। यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस जो है स्लाइटली कुछ एमबी से बड़ा है और यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर आपको नया देखने मिल रहा है, लेकिन एक्चुअली ये मोडेम फर्मवेयर जो है एक स्टेप पुराना है। कैसे, यहाँ पे आपको फिर से दिखा देता हूँ। 1.32.09 था मोडेम फर्मवेयर, जबकि अभी हो गया है 1.31.01। तो यहाँ पे ये 1.32.09 जो है ये 15.2 पे चलने वाले आपके स्टेबल आईफोन्स वाला ही फर्मवेयर है। तो यहाँ पे मेरा जो 13 प्रो मैक्स है इसको मैं यहाँ पे अनलॉक कर देता हूँ। यहाँ पे मुझे काफ़ी जो है नेटवर्क परफॉर्मेंस इस अपडेट में जो है स्टेबल देखने मिल रहा है, लेकिन एप्पल यहाँ पे टेस्ट कर रहा है, खेल के देख रहा है मोडेम फर्मवेयर के साथ कि यहाँ पे जो नया मोडेम फर्मवेयर आया है 15.2 के अंदर वो बेहतर है या फिर ये इसके अंदर 15.3 के अंदर जो एक स्टेप पुराना वाला फर्मवेयर है वो बेटर है। तो यहाँ पे एप्पल बेटा वर्जन के साथ जो है इस तरीके से खेलता है ताकि आपको सही से जो गाइडेंस है वो मिल सके। तो यहाँ पे आपको एक पुराना मोडेम फर्मवेयर जो है इसके अंदर देखने मिलेगा 1.31.01। अब यहाँ पे दोस्तों जो परफॉर्मेंस है general day to day task का वो सारा कुछ आपको अच्छा देखने मिलेगा, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। लेकिन इसमें नया फीचर कुछ यहाँ पे नहीं है, तो हम लोग सिर्फ जो है अगली चीज़ जो यहाँ पे चेंज हुई है वो देख लेते हैं, जो कि है परफॉर्मेंस बेंचमार्क्स। एक तो चेंज हुआ है मोडेम फर्मवेयर, दूसरा है परफॉर्मेंस के बेंचमार्क्स। तो यहाँ पे गीक बेंच जो एप्लीकेशन है उसके अंदर हम आ जाते हैं और यहाँ पे हम हिस्ट्री में चले जाते हैं, सीपीयू स्कोर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे 11 दिसंबर का जो सीपीयू स्कोर था वो था 17394821, ये था 15.2 के लिए जो कि स्टेबल वर्जन था। और यहाँ पे अभी है 1733 और 4838। तो यहाँ पे जो single core multi core performance है वो अनचेंज है, जो कि अच्छी बात है। इसी तरह दोस्तों कंप्यूटेशन बेंचमार्क देख लेते हैं जो कि गेमर्स के काफ़ी काम आता है। तो 14,280 था पिछला स्कोर और अभी है 14,560, तो यहाँ पे कम नहीं हुआ है, स्लाइटली बढ़ा ही है। 19-20 का फर्क है, इतना कोई फर्क नहीं है, मार्जिनल डिफरेंस है। लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे ये जान के खुशी होगी यहाँ पे इस अपडेट के अंदर परफॉर्मेंस घटा नहीं है। इसके अलावा दोस्तों इस अपडेट में खास कुछ नहीं है और अभी एप्पल का जो है हॉलीडे सीजन भी शुरू हो रहा है, जहाँ पे कोई भी फर्मवेयर अपडेट आपको देखने नहीं मिलने वाला है। तो आज एटीन्थ ऑफ दिसंबर है, और अभी अगले हफ्ते से जो है यहाँ पे हॉलीडे सीजन शुरू होता है, जहाँ पे क्रिसमस वगैरह न्यू ईयर्स की छुट्टी आती है, जिसकी वजह से यहाँ पे कोई भी चाहे स्टेबल हो चाहे बेटा वर्जन हो आपको अपडेट देखने नहीं मिलेगा। तो हो सकता है एक और अपडेट आए या ना भी आए, उसके बाद डायरेक्टली आपको जनवरी में ही अपडेट्स देखने मिलेंगे। तो इस वाले अपडेट में दोस्तों खास कुछ नहीं है, लेकिन मेरा काम है आपको अपडेट्स के बारे में अपडेटेड रखना। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.